नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। तो हम लोग NIOS की माध्यमिक कक्षा यानी हाई स्कूल का अर्थशास्त्र विषय पढ़ रहे हैं। इस विषय के अंतर्गत हम लोगों ने जो पिछला वीडियो था उसमें मॉड्यूल छः, जिसका कि शीर्षक है अर्थशास्त्र आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण और विश्लेषण, इसके अंतर्गत जो दोनों अध्याय थे वो हमने समाप्त कर लिए हैं पिछले वीडियो में। आज हम इस वीडियो में आपके साथ जो मॉड्यूल छः है उस पर आधारित जो कुछ जो तीन चार साल में जो पिछले कुछ सवाल आए हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो ये जो वीडियोस होते हैं ये हो सकता है कि इसमें मैं सब चीज़ें कवर ना कर पाता हूँ, तो आपको अगर कोई भी इसके अंदर दिक्कत होती है, कुछ भी अगर आप पूछना चाहते हैं, कोई ऐसा सवाल है जो मैं इस वाले वीडियो में आपको ना दिखा पाऊँ, तो वो सवाल कोई टफ अगर क्वेश्चन है ऐसा है तो आप हम हमारे साथ उसके स्क्रीनशॉट को शेयर कर सकते हैं। जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है इस पर आप हमें संपर्क कर सकते हैं seven eight nine five eight six zero seven five seven. इस पर आप किसी भी प्रकार का कहीं भी आपके चैप्टर में कोई आपको दिक्कत आ रही हो आप पूछ सकते हैं। इसमें हम आपको या तो वॉइस रिकॉर्डिंग भेज सकते हैं या फिर उस सवाल को हल करके भी आपको दिखा सकते हैं किस प्रकार से आपको करना है। तो कुछ जो सवाल मैं आपको उसमें समझाता हूँ, मैं पूरे सॉल्व तो कराता नहीं हूँ आपको, लेकिन आपको मैं एक आइडिया दे देता हूँ कि आपको किस प्रकार से उनको सॉल्व करना होगा, ठीक है। तो आज का जो ये वीडियो है इसको प्रारंभ करने से पहले फिर आप लोगों से एक बार वही अनुरोध है कि आप लोग अपने दोस्तों, अपने साथियों, ऐसे लोग जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हों, उनके साथ हमारे वीडियोस को और हमारे चैनल को शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी हमारी इस पहल का लाभ ले सकें। तो आइए आज हम जो मॉड्यूल छः है उस पर आधारित पिछले सालों के महत्वपूर्ण प्रश्नों और असाइनमेंट के बारे में चर्चा करेंगे। वैसे एक बात मैं आपको बता दूं कि असाइनमेंट में मॉड्यूल छः के ऊपर आधारित कोई भी सवाल पिछले साल जो इस साल जो 2020 का जो TMA 2020 है उसमें नहीं आया है। तो सबसे पहले एक बार रिकैप कर लेते हैं, एक बार जान लेते हैं कि हमने दोनों अध्यायों में पढ़ा क्या क्या चीज़। तो अध्याय 17 के अंतर्गत हमने पढ़ा आंकड़ों का संकलन और प्रस्तुतिकरण, किस प्रकार से आंकड़े क्या होते हैं, आंकड़ों का किस प्रकार से इकट्ठा किया जाता है और किस प्रकार से उनको प्रस्तुतिकरण के लिए तैयार किया जाता है सारणीयन और वर्गीकरण के माध्यम से। तो सारणीयन और वर्गीकरण के माध्यम से किस प्रकार का उसका प्रस्तुतिकरण आंकड़ों का किया जाता है, उनको व्यवस्थित किया। तो सबसे पहले हमने जाना आंकड़ों का अर्थ क्या है, फिर आंकड़ों की विशेषताओं के बारे में हमने पढ़ा। इसके पश्चात हमने पढ़ा कि अर्थशास्त्र में आंकड़ों का क्या महत्व है, ये किस प्रकार से राष्ट्रीय आय के निर्धारण में, आर्थिक नियोजन में और राष्ट्रीय नीतियां बनाने में हेल्प करती हैं, महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है ना। तो ये मैंने इसको येलो कलर में कर रखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये कई बार जो है, जो अभी मैं आपके साथ सवाल डिस्कस करूंगा उनमें कई सालों में ये प्रश्न आता है। इसी प्रकार से फिर हमने पढ़ा कि आंकड़े कितने प्रकार के होते हैं। आंकड़े दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक और द्वितीयक। जो आप खुद जाकर जुटाते हैं, जो पहली बार में जुटाए जाते हैं, उनको प्राथमिक बोला जाता है, ठीक है ना। इसमें आपको आपको खुद जाकर रिसर्च करनी होती है, देखना होता है, आंकड़े जुटाने होते हैं। और द्वितीयक आंकड़े जो होते हैं वो आप कहीं दूसरे सोर्स से जुटाते हैं। जैसे कभी आप समाचार पत्र से ले लीजिए, किसी, किसी पत्रिका से ले लीजिए, कोई जो शोध वाली जो पत्रिकाएँ हैं उनसे ले लीजिए, तो इस प्रकार से द्वितीयक आंकड़े जुटाए जाते हैं। अब है इसके पश्चात हमने पढ़ा प्राथमिक आंकड़ों के संकलन करने की विधियां। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसको भी मैंने येलो कलर में दिखा रखा है, पीले कलर में। तो ये भी, इसके भी जो सवाल है दो तीन बार आया है पिछले सालों में, जो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो प्राथमिक आंकड़ों के संकलन की तीन चार विधियां हमने, चार पांच विधियां पढ़ी थी, जिसमें कि इंटरव्यू था, ठीक है ना, संवाददाता के द्वारा था, तो कई सारी चीज़ें हैं जो मैं अभी आपके साथ डिस्कस करूंगा। इसके पश्चात हमने पढ़ा द्वितीयक आंकड़े और फिर हमने अंत में पढ़ा आंकड़ों का प्रस्तुतिकरण, किस प्रकार से हम आंकड़ों का वर्गीकरण करते हैं और सारणीयन करते हैं, उसके माध्यम से आंकड़ों को प्रस्तुतिकरण के लिए तैयार करते हैं। इनको हम ग्राफिकल तरीके से रेखा चित्र के माध्यम से भी समझाते हैं, ठीक है, बार ग्राफ होता है वो हमने पढ़ा। इसके पश्चात हमने अध्याय अठारह पढ़ा जो कि था आंकड़ों का विश्लेषण। इसमें हमने क्या पढ़ा, इसमें हमने आंकड़ों का विश्लेषण क्या होता है ये जाना, फिर हमने जाना कि केंद्रीय प्रवृत्ति क्या होती है। तो जो कई सारे जो आंकड़े हैं उनको केवल एक केंद्रीय मूल्य के माध्यम से उनको प्रस्तुत करने का जो सिस्टम होता है, जो प्रक्रिया होती है, उसको केंद्रीय प्रवृत्ति कहते हैं, ठीक है ना। ये जो आंकड़े होते हैं वो किसी एक जगह पर जाकर मिल जाते हैं, ठीक है ना। हम किसी एक मूल्य से, किसी एक केंद्रीय मूल्य से पूरे आंकड़ों को प्रस्तुत कर सकते हैं। इसके पश्चात हमने जाना औसतों का उद्देश्य क्या होता है और उनसे, उनकी मदद से हम किस किस प्रकार से कार्य कर सकते हैं, औसत, average, ठीक है ना, इसके बारे में जाना। फिर हमने केंद्रीय प्रवृत्ति के माप के रूप में समांतर माध्य के बारे में पढ़ा। हमने देखा कि किस प्रकार से समांतर माध्य कई सारे जो आंकड़े हैं उनके बारे में बताता है, ठीक है ना। जैसे हमने जाना था अगर एक क्लास में अलग-अलग हाइट के बच्चे हैं तो अगर हमें जानना है, हमें ये देखना है कि इन, अगर हम उनके, उन सारे जो बच्चे हैं उनकी हाइट का अगर समांतर माध्य निकाल लेते हैं तो हमें पता चल जाता है कि कितना औसत जो लंबाई है उस क्लास के बच्चों की वो क्या है। इसके पश्चात हमने विभिन्न प्रकार की श्रृंखलाओं में, यानी कि व्यक्तिगत श्रृंखला, विच्छिन्न श्रृंखला और अविच्छिन्न श्रृंखलाओं में समांतर माध्य की गणना करना सीखा। ये मैंने पीले कलर में कर रखा है क्योंकि इसका एक सवाल हर साल आता है, ठीक है ना, हर पेपर में इसका एक सवाल आपको मिल जाएगा, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसके पश्चात अब हम प्रारंभ करते हैं पिछले सालों के महत्वपूर्ण प्रश्न लेना। तो प्रश्न पत्र का प्रारूप आपको पता ही है, मैंने जो पहले के वीडियोस थे उसमें डिस्कस किया था। अभी तक जो था वो 50 नंबर के सवाल हम कर चुके थे। ये जो मॉड्यूल 6 है इससे कुल मिला के 14 नंबर के सवाल आते हैं, लगभग 13 से लेके 14 के नंबर, बीच में नंबर के सवाल आते हैं। तो 14 नंबर और जोड़ दें तो अभी तक हमने चौंसठ नंबर की पढ़ाई कर ली है, मतलब हमने पास होने से ज़्यादा के नंबर का पढ़ाई कर रखी है, ठीक है। तो चौंसठ नंबर का हम कंप्लीट कर चुके हैं कोर्स। इसके पश्चात जो अप्रैल 2017 है उसमें क्या सवाल आया है, पहला पहला सवाल है उसमें कि data क्या क्या है, data को क्या कहते हैं, मतलब data मीन्स, मतलब आंकड़ों से क्या अभिप्राय है। तो आंकड़े क्या होते हैं आपको पता है, आंकड़े जो हैं तथ्यों को सामूहिक रूप से प्रस्तुत करते हैं, ठीक है ना। और साथ में इनकी विशेषता ये होती है कि आंकड़े संख्यात्मक होते हैं, आंकड़े संख्या के रूप में प्रकट किए जाते हैं, ठीक है। एक तो ये होता है कि केवल एक तथ्य को नहीं, तथ्यों के समूह को प्रस्तुत करते हैं, ठीक है ना। तो इसका जो सही विकल्प होगा वो होगा डी, जिसमें लिखा है तथ्यों को सामूहिक रूप से उपलब्ध, सामूहिक रूप में उपलब्ध कराने वाली संख्यात्मक सूचना है। कैसी सूचना है? संख्यात्मक। ये गुणात्मक नहीं है। गुणात्मक जो अगर सूचनाएँ हैं तो उनको हम आंकड़ों के रूप में प्रस्तुत नहीं कर सकते या आंकड़ों से उनको सूचना को प्रस्तुत नहीं किया जा सकता है। तो गुणात्मक वाला तो आप काट ही देंगे, ठीक है ना। तो चार, बाकी तीनों ऑप्शंस में गुणात्मक है, इसलिए इसको हमने नील कर दिया और हमारा जो विकल्प था डी वो ठीक है, क्योंकि उसमें सिर्फ संख्यात्मक की बात की गई है। अगला है जो 25 नंबर का सवाल है वो है व्यक्तिगत श्रृंखला तथा विच्छिन्न श्रृंखला का अर्थ बताइए, ठीक है ना। तो व्यक्तिगत श्रृंखला क्या थी? उसमें विभिन्न जो मदें होती हैं अलग-अलग प्रकार की वैल्यूज़ को प्रकट किया जाता है, ठीक है ना। तो बड़ी संख्या में आंकड़े अपने मूल रूप में रखे जाते हैं, ठीक है ना, जिनको कि हम अव्यवस्थित आंकड़े कहते हैं, ठीक है ना। लेकिन व्यक्तिगत श्रृंखला उसको भी कहेंगे अगर हम उसको व्यवस्थित तरीके से लगा दें, ठीक है ना, तब भी वो व्यक्तिगत श्रृंखला ही रहेगी। जो विच्छिन्न श्रृंखला होती है उसमें हम क्या करते हैं, उसमें आंकड़ों को उनकी प्रस्तुति के, उनकी फ्रीक्वेंसी यानी कि आवृत्ति के साथ प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है ना। कैसे, ये मैं आपको भी समझाता हूँ। जैसे ये है व्यक्तिगत श्रृंखला। व्यक्तिगत श्रृंखला में क्या है, सारे जो आंकड़े हैं वो ऐसे ही लिख दिए गए। 20 विद्यार्थियों द्वारा अर्थशास्त्र में 100 में से प्राप्त अंक ये दिखा रखे हैं। 40 अंक हैं पहले विद्यार्थी के, 50, 45, 60, इस प्रकार से सारे अंक एक एक, एक के बाद एक लिखे हुए हैं, इनका कोई क्रम नहीं है, ठीक है ना। ये अव्यवस्थित है। अगर हम इसको व्यवस्थित लगा लेते हैं आरोही या अवरोही क्रम में, बढ़ते हुए क्रम में, घटते क्रम में, तो उसको हम सरणी बोलते, एरे बोलते, ठीक है ना। वो data का एरे हो जाता। तो ये क्या है, ये सिंपल एक व्यक्तिगत श्रृंखला है, ठीक है ना। इसके पश्चात जो विच्छिन्न श्रृंखला होती है उसमें क्या होता है, उसमें जो अंक होते हैं, जो आंकड़े हैं, उनको उनके आवृत्ति के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। जैसे अंक 30 अंक की जो विद्यार्थी हैं जिनके अंक 30 हैं, ऐसे 4 विद्यार्थी हैं, ठीक है। तो 30 की जो आवृत्ति है वो कितनी है, 4। ये 4 बार रिपीट हो रहा है, 4 बार उन आंकड़ों में आ रहा है। जैसे ये जो व्यक्तिगत श्रृंखला है इसमें 40 कितनी बार आ रहा है, एक बार, दो बार, ठीक है। तो यहाँ पे 40 की आवृत्ति कितनी हो गई, 40 की आवृत्ति हो गई 2, ठीक है ना। तो 40 की फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, 2। अगर हम इसको लिखना चाहें तो इस प्रकार से इसकी एक टेबल बना सकते हैं। ऐसी 50 का लिख दें, 50 की कितना है, 1, 2 और 3, 50 की 3 हो गई, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम चाहें तो इस प्रकार की एक श्रृंखला इससे बनाई जा सकती है इस आंकड़ों से, ठीक है। तो ये तो हमने पढ़ लिया किस प्रकार से व्यक्तिगत श्रृंखला और विच्छिन्न श्रृंखला होती है, ठीक है ना। इसका उदाहरण मैंने आपको दे ही दिया है। अब है अर्थशास्त्र में आंकड़ों के महत्व को किन्हीं दो प्रकार से समझाइए। तो अर्थशास्त्र में आंकड़ों का जो महत्व होता है वो मैंने आपको बताया था, आर्थिक नियोजन में इनको उपयोग में लाया जाता है, जो प्लानिंग की जाती है वो आंकड़ों के हिसाब से ही की जाती है, ठीक है ना। आपको जो जनता के लिए जो योजनाएँ बनानी है, प्लानिंग करनी है, वो किसके बेस पे करेंगे आप? पुराने आंकड़े लेंगे, आंकड़े जुटाएँगे, ठीक है ना, उसके हिसाब से आप प्लानिंग करेंगे कि आगे क्या करना है, किस क्षेत्र में काम करने की आवश्यकता है। फिर राष्ट्रीय आय के निर्धारण में आपको सारी आय जोड़नी पड़ेगी, तो उसके संबंध में आपको बहुत सारे जो आय के आंकड़े हैं, अलग-अलग आयों के आंकड़े, वो इकट्ठा करने पड़ेंगे, जिसमें व्यवसायी की आय भी होगी, मजदूर की आय भी होगी, ठीक है ना, जो मकान मालिक है उसको जो किराए के रूप में लगान मिल रहा है उसकी आय भी होगी। तो ये सारी आयें जो आपको जोड़नी पड़ेंगी, इकट्ठा करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे भी राष्ट्रीय आय के निर्धारण में भी आंकड़ों का महत्व है। और तीसरा है सरकारी नीतियों का आधार। तो जो आंकड़े होते हैं, जो ये आंकड़े जुटाती हैं सरकारी एजेंसियाँ, वो उसके बेस पर क्या बनती हैं, उसके बेस पर सरकार की नीतियाँ बनती हैं, ठीक है। जैसे जब ये मनरेगा जो अभी जो एक मिनी महात्मा गांधी जो रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी जो एक्ट आया था, उसके अंतर्गत क्या है कि गाँवों में हर व्यक्ति को कुछ कुछ दिन का रोजगार दिया जाता है, ठीक है ना, साल में कुछ दिन का रोजगार दिया जाता है। तो वो किसके बेस पे बनाया गया, वो बनाया गया गरीबी के आंकड़ों को देख। और खास तौर से जब उन्होंने देखा कि गाँव में गरीबों की आंकड़े ज़्यादा हैं, गरीबों की संख्या ज़्यादा है, तो उसके बेस पर फिर सरकार ने उनके लिए मनरेगा की स्कीम लाई। तो इसी प्रकार की कई नीतियाँ बनाई जाती हैं सरकार द्वारा, किसके आधार पर, आंकड़ों के आधार पर, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो आंकड़े हैं वो अर्थशास्त्र में एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। अब है अप्रैल 2017 का लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन क्या आया था, इसमें था कि इसमें आपको एक अविच्छिन्न श्रृंखला दे रखी है, आप देख पा रहे होंगे जो समूह में दी जाती है इस प्रकार से 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, ये continuous series बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं, अविच्छिन्न सीरीज बोलते हैं। और ये दे रखी है फ्रीक्वेंसी यानी कि एफ, तो ये दिया हुआ है एक्स और ये दी हुई है एफ, और आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है समांतर माध्य यानी कि एक्स बार, ठीक है ना। तो आप हमारी उस वीडियो को देखिएगा, उसमें जो एक्स बार है वो निकालना सिखाया गया है कि अविच्छिन्न श्रृंखला के केस में समांतर माध्य किस प्रकार से निकाला जाता है, ठीक है ना। उसका फॉर्मूला होता है, और ख़ासतौर से कौन सी विधि से, लघु विधि से। तो लघु विधि में क्या करते हैं, ए मान लेते हैं, एक कल्पित माध्य ले लेते हैं आप, उस कल्पित माध्य को में जो sigma F D X divide by N जोड़ा जाता है। तो आप एक बार उस वीडियो को देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा किस प्रकार से कैलकुलेट करना है। अगर आपसे कैलकुलेट नहीं हो पाता है, आपको नहीं समझ में आ पाता है, तो आप हमको हमारे व्हाट्सएप पे भेजिए, हम आपको बताएँगे कि किस प्रकार से आप इस सवाल को सॉल्व करें, ठीक है।
अब है जो अक्टूबर 2017 उसका पहला सवाल है, ऐसा चर जिसका एक विशिष्ट मूल्य होता है वो क्या कहलाता है? तो सिंपल सा है, एक विशिष्ट मूल्य किस चर का होता है? वो होता है विच्छिन्न चर का, ठीक है ना। जो डिस्क्रीट वेरिएबल है या जिसको हिंदी में बोलते हैं विच्छिन्न चर, वो क्या होता है, उसका एक विशिष्ट मूल्य होता है, एक निश्चित माप होती है, ठीक है ना। यानी कि एक होगा, दो होगा, तीन होगा, ठीक है ना, बीच का कुछ नहीं होगा, डेढ़ नहीं होगा, ढाई नहीं होगा, ठीक है। इसका मतलब ये है कि उसको आप तोड़ नहीं सकते। जैसे परिवारों की संख्या, परिवार में बच्चों की संख्या, परिवार में बच्चों की संख्या, तो परिवार में बच्चा या तो एक होगा बच्चा, या दो होगा, चार होगा, छह होगा, आठ होगा, सात होगा, पाँच होगा, लेकिन ढाई नहीं होगा, डेढ़ नहीं होगा, साढ़े तीन नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये कैसा चर है? ये डिस्क्रीट वेरिएबल है, ये विच्छिन्न चर है, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, ठीक है। अब है 25 नंबर का सवाल, उसमें क्या है, केंद्रीय प्रवृत्ति से क्या अभिप्राय है? केंद्रीय प्रवृत्ति में माप के रूप में समांतर माध्य की प्रयोग किए जाने, प्रयोग किए जाने में ली जाने वाली दो महत्वपूर्ण सावधानियां दीजिए। तो केंद्रीय प्रवृत्ति तो मैंने आपको भी बताया था, जो आंकड़े हैं वो एक केंद्रीय मूल्य से प्रस्तुत किए जा सकते हैं, इसी को ही केंद्रीय प्रवृत्ति कहते हैं, ठीक है ना। बहुत सारे आंकड़ों को भी आप एक केंद्रीय मूल्य की सहायता से उसको समझा सकते हैं आप, ठीक है ना। और इसके माप के रूप में समांतर माध्य को प्रयोग में किए जाने वाली जो दो महत्वपूर्ण सावधानियां हैं, वो पहली सावधानी तो ये है कि जो समांतर माध्य होता है वो एक काल्पनिक मान है, एक काल्पनिक मूल्य है, तो उसको उसी प्रकार से उपयोग में लाया जाना चाहिए, वो कोई एक वास्तविक संख्या नहीं है, ठीक है ना। और दूसरी जो सावधानी वो ये कि कभी भी जो गुणात्मक आंकड़े होते हैं वहां पर समांतर माध्य प्रयोग में नहीं लाया जा सकता, ठीक है ना। जैसे सौंदर्य है, तो सौंदर्य का आपका बहुत सारे लोगों के सौंदर्य का समांतर माध्य नहीं निकाल सकते, ठीक है ना, वो उसको आप वहां पर समांतर माध्य को प्रयोग में नहीं ला सकते, ठीक है ना। तो ये दो सावधानियां होती हैं। तो पहला आपको ध्यान होना चाहिए कि ये एक काल्पनिक वस्तु है, काल्पनिक संख्या है, ठीक है ना, जिसका कि कोई अपना अस्तित्व नहीं है। और दूसरा ये कि आप गुणात्मक आंकड़ों का समांतर माध्य नहीं निकाल सकते, ठीक है ना। अब दूसरा सवाल हम अभी पहले डिस्कस कर चुके हैं, अर्थशास्त्र के किसी दो विशेष क्षेत्रों का वर्णन कीजिए जहां आंकड़ों का प्रयोग करना अत्यंत महत्वपूर्ण है, जैसे कि आर्थिक नियोजन में, ठीक है ना, राष्ट्रीय आय के निर्धारण में, और तीसरा राष्ट्रीय नीतियों के आधार के रूप में, ठीक है। अब है अक्टूबर 2017 का सवाल। तो अक्टूबर 2017 का सवाल मैंने आपको जो 18वां चैप्टर है उसके दूसरे जो वीडियो बनाया था उसमें इसको मैंने पूरा हल करवाया था, उसको आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है ना। इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें लघु विधि द्वारा समांतर माध्य की गणना करनी है। ये कैसी श्रृंखला है, ये एक विच्छिन्न श्रृंखला है, discrete series है। इसका मैंने आपको निकालना सिखाया था 18वां जो चैप्टर है उसके दूसरे वीडियो में, ठीक है।
अगला है जो अप्रैल 2018 है, उसका पहला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा गुण है। तो गुण क्या होता है? गुण को आप कभी भी संख्या के माध्यम से निरूपित या रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं। जैसे कि ऊंचाई, ऊंचाई को आप संख्या से दिखा सकते हैं पाँच मीटर छः मीटर, वजन को दिखा सकते हैं छः किलो पाँच किलो चार किलो दो किलो, आयु को दिखा सकते हैं छः साल सात साल आठ साल नौ साल, ठीक है ना। तो इनमें से कोई भी गुण नहीं है, ठीक है ना। गुण क्या है? सौंदर्य, ठीक है ना। सौंदर्य गुण है क्योंकि इसको आप संख्या के माध्यम से परिभाषित या निरूपित नहीं कर सकते, ठीक है। तो उसका जो सही उत्तर है वो है सौंदर्य। अब है सांख्यिकी की निम्नलिखित विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। तो आपको इसमें बताना है कि सांख्यिकी की जो दो विशेषताएँ हैं ये ये क्या है, मतलब इनके बारे में आपको समझाना है। तो पहला है सांख्यिकी तथ्यों का समूह है। तो आपने जब हमने पढ़ा था तो हमने देखा था कि सांख्यिकी को के अंतर्गत तथ्य जो होते हैं, तथ्य को कभी भी, तथ्य को अगर आप एक सिंगल तथ्य है, एक एक केवल एक तथ्य को, अकेले तथ्य को सांख्यिकी या आंकड़ों के रूप में दिखाना संभव नहीं होता है, ठीक है ना। उसको आप, उसको आप आंकड़ा नहीं मान सकते। अगर सांख्यिक, अगर एक तथ्य है, कोई एक अकेला तथ्य है, तो उसको आंकड़ा नहीं कहेंगे। आंकड़ा तभी होगा जब सांख्यिकी, जब तथ्यों का समूह होगा, ठीक है ना। तो ये हमने पढ़ा था उसके अंतर्गत, ये आप एक बार देख लीजिएगा उस वीडियो को। दूसरा है सांख्यिकी संख्या में व्यक्त होती हैं। तो जो आंकड़े होते हैं उनको क्या है, वो किसमें व्यक्त किए जाते हैं, संख्याओं में व्यक्त किए जाते हैं। जो गुणात्मक सूचनाएँ होती हैं उनको संख्यात्मक रूप नहीं दिया जाता है, अतः इन्हें सांख्यिकी या आंकड़े नहीं कहा जा सकता है। तो सांख्यिकी और आंकड़े एक दूसरे का, एक दूसरे का कहना चाहिए पर्यायवाची है, ठीक है ना। तो सांख्यिकी की जगह आप आंकड़ा भी उपयोग में ला सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जो अगला सवाल है वो फिर वैसा ही एक सवाल है, इसको, इसको भी आप, ये कैसी सीरीज है, ये एक अविच्छिन्न श्रृंखला है, continuous series है। इसका, इसको आप कैसे निकालना है, इसको निकालना है स्टेप डेविएशन मेथड, यानी कि पद विचलन विधि से का उपयोग करते हुए अंकों के समांतर माध्य की गणना आपको करनी है, ठीक है। तो इसमें लघु विधि के अंदर एक विधि, दो विधियां होती है, एक पद विचलन के साथ और एक बिना पद विचलन के। तो इसमें पद विचलन विधि का उपयोग करते हुए आपको समांतर माध्य की गणना करनी है। ये मैंने आपको पूरा इसमें सॉल्व करवा के दिखा रखा है। आप जो अठारहवां जो चैप्टर है उसका तीसरा वीडियो देखेंगे तो उसमें आपको जो अविच्छिन्न श्रृंखला है उसका किस प्रकार से समांतर माध्य निकालते हैं तीनों विधियों से, चाहे वो प्रत्यक्ष विधि हो, चाहे वो लघु विधि के अंतर्गत पद विचलन के साथ विधि हो या पद विचलन के बिना वाली विधि हो, ठीक है ना। तो आप उसको एक बार देख लीजिएगा। अगला है प्राथमिक आंकड़ों के संकलन की किन्हीं दो विधियों का वर्णन कीजिए। तो प्राथमिक आंकड़ों के संकलन करने की विधि हमने पढ़ी थी। पहला था प्रत्यक्ष व्यक्तिक अनुसंधान। इसमें क्या होता है, इसमें आप जाते हैं और प्रत्यक्ष रूप से जो व्यक्ति जिससे कि आपको आंकड़े इकट्ठे करने हैं उसका इंटरव्यू लेते हैं, अनुसंधान उसका करते हैं, ठीक है ना। अगला है अप्रत्यक्ष अनुसंधान। इसमें क्या होता है, आपको जिस व्यक्ति का बारे में जानकारी चाहिए उससे आप जानकारी न लेके उसकी जानकारी आप एक तीसरे पक्ष से प्राप्त करते हैं, ठीक है ना। तो आपको चाहिए थी इसकी जानकारी, लेकिन आपने किससे ली? इससे ली, ठीक है ना। एक तीसरे पर्सन से, एक थर्ड पार्टी से आपने, तीसरे पक्ष से आपने उसकी इंफॉर्मेशन ली, ठीक है ना। तो इसको बोलेंगे अप्रत्यक्ष अनुसंधान, ठीक है। अगला है संवाददाता द्वारा, जैसे कि न्यूज़ चैनलों द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। जो उनके संवाददाता होते हैं वो जाते हैं, उसके बारे में रिसर्च करते हैं और फिर जो उनका केंद्रीय कार्यालय होता है वहाँ पर सारी जानकारियाँ भेजते हैं। अगला है डाक प्रश्नावली द्वारा। तो ये केवल वहाँ यूज लाना चाहिए जहाँ पर कि जो आपका, जिससे आपको सवाल पूछने हैं वो पढ़ा लिखा है। तो इसमें क्या होता है, इसमें आप एक प्रश्नावली भेज देते हैं अपने जिनके जिन जिन से आपको जानकारी चाहिए होती है, और वो उन प्रश्नावलियों का उत्तर दे देकर उसको डाक के माध्यम से आपके पास वापस भेज देते हैं। तो इस प्रकार से आप उसके बारे में आंकड़े जुटा पाते। अगला है अनुसूची द्वारा। इसमें क्या होता है, ऐसे लोग, ये ऐसे लोगों के लिए प्रयोग में लाई जा सकती है जो कि निरक्षर हों। इसमें क्या होता है, इसमें एक आप सूची तैयार करते हैं सवालों की और अपने जो प्रतिनिधि हैं उनको वहाँ पे जगह-जगह भेजते हैं जहाँ जहाँ से आपको आंकड़े जुटाने हैं, और उनके पास जाके वो उस अनुसूची को भरकर लाते हैं, उनसे सवाल पूछते हैं और उसके हिसाब से उनसे सवाल पूछते हैं और उसके हिसाब से उसमें निशान लगाकर वापस लाते हैं, ठीक है। अगला जो प्रश्न है वो है अप्रैल 2019 का। अप्रैल 2019 में जो पहला जो प्रश्न आया है वो है निम्न क्षेत्रों में आंकड़ों का महत्व समझाइए। तो ये मैं आपको कई बार समझा चुका हूँ, आर्थिक नियोजन और राष्ट्रीय आय निर्धारण, ठीक है, इसमें आप आराम से लिख सकते हैं। अगला ये जो सवाल है ये मैंने आपको सॉल्व करके दिखा रखा है। इसको आप जो अठारहवां जो चैप्टर मैंने आपके साथ डिस्कस किया था उसके तीसरे वीडियो में, क्योंकि ये कैसी सीरीज है, ये एक अविच्छिन्न श्रृंखला है, ठीक है ना, ये मैंने आपको उसमें दिखा रखा है, ठीक है। इसको आप उस वीडियो के माध्यम से देखकर सॉल्व कर, कर सकते हैं, ठीक है ना। पूरा सॉल्यूशन मैंने उसके अंदर आपको दिया है, तीनों विधियों से बताया था, ठीक है ना। अगला है प्राथमिक आंकड़े क्या होते हैं, प्राथमिक आंकड़ों के संकलन की कोई दो विधियां समझाइए। ये मैंने सारी विधियां आपके साथ अभी डिस्कस करी थोड़ी सी एक दो स्लाइड पहले। प्राथमिक आंकड़े क्या होते हैं, प्राथमिक आंकड़े वो आंकड़े होते हैं जो कि प्रथमतः जुटाए जाते हैं, सबसे मतलब जो कि खुद जुटाए जाते हैं जाकर अनुसंधान के माध्यम से, व्यक्तिगत व्यक्तिगत अनुसंधान हो या अप्रत्यक्ष तरीके से अनुसंधान करके हो, ठीक है ना। जो आंकड़े खुद बनाए जाते हैं, खुद तैयार किए जाते हैं, खुद खुद इकट्ठा किए जाते हैं, ठीक है ना, उनको बोलते हैं प्राथमिक आंकड़े। उनके संकलन की जो विधियां हैं वो मैंने आपको समझा ही चुका हूँ। तो इस प्रकार से हमने देख लिया कि किस प्रकार के प्रश्न विभिन्न प्रश्न पत्रों में पिछले सालों में आए हैं। और मैंने जैसे पहले आपको बताया था कि जो असाइनमेंट है उसमें इस मॉड्यूल से कोई भी सवाल नहीं आया था, ठीक है ना। तो धन्यवाद आपको। इसमें मुझे लगता है कई सारे सवाल ऐसे होंगे जो आपके पास कई सारे पेपर भी हो सकता है हों। तो अगर आपके पास पेपर ऐसे मौजूद हैं और आप चाहते हैं कि मैं उनको सॉल्यूशन उनका आपको करके डालूं, तो आप मुझे वो जो पेपर है वो स्कैन करके हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं, seven eight nine five eight six zero seven five seven. अगर आप मुझे भेजेंगे तो मैं उनको सॉल्व करके उसका भी एक वीडियो बनाकर डाल दूंगा, आप आराम से उसको देखकर समझ पाएंगे कि किस प्रकार से उन उन जो सवाल हैं उनको हल करना है, ठीक है ना। आपको पूरा हल तो मैं नहीं समझाऊंगा, लेकिन जो आंकिक प्रश्न है उनका पूरा हल समझा दूंगा और जो जो वैसे थ्योरी वाले सवाल होते हैं उनको तो आप खुद ही भी कर सकते हैं, ठीक है ना। समझ कर हमारे जो सारे वीडियोस हैं उसमें सारे वीडियोस में मैं डिस्कशन करता हूँ, कई बार डिस्कशन कम भी हो सकता है, तो आपको अगर कोई भी चीज़ ऐसी लगती है कि मैंने नहीं समझाई और आपको समझना है तो आप मेरे को जो ये व्हाट्सएप नंबर है इस पर संपर्क कर कर पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आप लोगों से फिर एक बार मेरा अनुरोध है कि आप लोग अपने जो साथी हैं, अपने जो दोस्त हैं, ऐसे लोग जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हों, उनके साथ हमारे इन वीडियोस को शेयर कीजिए, हमारे चैनल को शेयर कीजिए, ठीक है। धन्यवाद।